जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण junior assistant eastern region and western region भर्ती 2022 ऑनलाइन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको इस भर्ती का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अभी जो वीडियो में देख पा रहे हो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जॉब्स ज्ञान डॉट इन है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे आप ये लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी। मैं आपको बता दूं कि recently airports authority of India ने आपकी junior assistant and senior assistant की पोस्ट निकाली है ईस्टर्न रीजन में एंड वेस्टर्न रीजन में। जो ईस्टर्न रीजन है इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि आप लोग 12 अक्टूबर 2022 से लेकर के आ, 10 नवंबर 2022 तक भर पाएंगे। एंड जो वेस्टर्न रीजन है इसके फॉर्म 15 अक्टूबर 2022 से स्टार्ट होकर के 14 नवंबर 2022 तक आप लोग भर पाएंगे। वैकेंसी की बात करें तो 47 वैकेंसी ईस्टर्न रीजन में निकाली है और 55 वैकेंसी वेस्टर्न रीजन में निकाली गई है। आप यहाँ पर ये चेक कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन में कि ईस्टर्न रीजन में कौन कौन सी स्टेट से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे एंड वेस्टर्न रीजन में कौन कौन सी स्टेट आती है, ये भी आप उसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से देख सकते हैं। तो ये सब जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है और मेनली जो अप्लाई कर पाएंगे आप लोगों को जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर अप्लाई कर पाएंगे। इस पर अप्लाई करने के लिए आपसे या तो डिप्लोमा मांगा है, डिप्लोमा आपका इनमें से किसी डिसिप्लिन में होना चाहिए, या फिर आपसे बारहवीं की योग्यता मांगी है जो कि आपने रेगुलर स्टडी की हो और आपके उसमें कम से कम फिफ्टी परसेंटेज होने चाहिए। साथ ही आपके पास valid heavy vehicle driving licence रहना चाहिए। एंड आपको यहाँ पर दूसरा विकल्प ये दिया है कि valid valid medium vehicle licence जो कि इसके द्वारा uh, आपका इशू किया गया हो तीस नौ दो हज़ार बाईस से पहले। एंड अगर आपके पास ये नहीं तो दूसरा विकल्प ये है कि valid light motor vehicle licence जो कि आपके पास at least two year before यानी कि दो साल पुराना होना चाहिए। तो ये जानकारी आपने जान ली। आप यहाँ पर डिटेल में जानकारी पोस्ट वाइज देख सकते हैं। ये देखने के बाद अगर आप इसमें एलिजिबल है और इंटरेस्टेड है अप्लाई करने के लिए तो आप यहाँ पर अभी जिसके फॉर्म स्टार्ट हुए ईस्टर्न रीजन के apply online link for eastern region इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर टिक करना है और आपको यहाँ पर साइन अप स्टार्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की प्रोसेसिंग देखने को मिलेगी जिसमें कि आपको ब्राउजर रिकमेंड किए जाते हैं। आपको इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद आपसे पूछे कि please select your domicile state, यानी कि आप कौन सी स्टेट के स्थायी निवासी है। इन्हीं स्टेट के कैंडिडेट ईस्टर्न रीजन में अप्लाई कर पाएंगे, वेस्टर्न रीजन की स्टेट अलग है। तो आपको यहाँ पर आपकी स्टेट सेलेक्ट कर लेनी है। फिर पोस्ट अप्लाइड, आप कौन सी पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं जूनियर असिस्टेंट फायर सर्विस ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर आपका नाम टेंथ की मार्कशीट के अनुसार एंटर करना है। अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, इस नंबर को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है, ईमेल आईडी को दोबारा डाल करके वेरीफाई करनी है। ये कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करना है और इन सभी जानकारी को वेरीफाई करने के बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। Now guys मैं आपको बताना चाहूँगा एसके बुक्स रीजनिंग के बारे में, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर अवेलेबल है और इस बुक को पब्लिश किया गया है Shri Krishnan publisher private limited, जो कि इंडिया की one of biggest book publication company है, जिसके द्वारा बेहतरीन बुक पब्लिश की जाती है, जहां पर आपको सभी जानकारी बहुत ही अच्छे से दी जाती है। एंड अगर मेनली बात करें इस बुक की, तो इस बुक के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा वो आप लोग जान लीजिए। इसमें आपको वर्बल, नॉन वर्बल और लॉजिक का कंप्लीट और कॉम्प्रिहेंसिव कलेक्शन मिलेगा। साथ ही आपको टॉपिक वाइज प्रत्येक पॉइंट का इजी एक्सप्लेनेशन भी इस बुक के अंदर मिलेगा। इसके अलावा based on new competitive exam pattern, यानी कि पूरे न्यू कॉम्पिटिटिव एग्जाम पैटर्न के साथ में ये बुक आपको मिलने वाली है। इसी के साथ with shortcut tricks and practice exercise, यानी कि शॉर्टकट ट्रिक्स भी इस बुक के अंदर होगी, प्रैक्टिस एक्सरसाइज भी इस बुक के अंदर होगी। तो ये एक आपकी बेस्ट बुक है आपकी रीजनिंग की प्रिपरेशन करने के लिए। चाहे आप किसी भी एग्जाम की रीजनिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग इस बुक को परचेज कर सकते हैं। बाय करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, चाहे हिंदी में बाय कर लीजिए या फिर इंग्लिश में, और कोई सवाल डाउट हो तो आप पूछ लीजिएगा। अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो हो चुका है और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड की जानकारी ईमेल और मैसेज के माध्यम से सेंड कर दी गई है। साथ ही आपको यहाँ पर राइट साइड में click here to fill application form देखने को मिलेगा। अगर आप इस फॉर्म को मोबाइल से भर रहे हैं और आपके सामने यहाँ पर click here to fill application form का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, आपको इस वेबसाइट को पफिन ब्राउजर के अंदर ओपन करना है। आपको प्ले स्टोर से P U double F I N यानी कि पफिन ब्राउजर डाउनलोड करना है। उसको डाउनलोड करने के बाद ये वेबसाइट वहां पर ओपन करनी है। राइट साइड में तीन डॉट के ऊपर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट को डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है और then आपके सामने यहाँ पर click here to fill application form का लिंक आ जाएगा, अगर आपके सामने अभी नहीं आया, जैसा कि मैंने आपको बताया है। इसके बाद आपके सामने फिर से प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग होगी और आपको ब्राउजर रिकमेंड किए जाएंगे। आपको यहाँ से इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद कुछ जानकारी जो अभी आपने भरी है वो यहाँ पर दी गई है और कुछ जानकारी आपको भरनी है, जैसे कि आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, एग्जाम सेंटर के लिए आप किसको कितनी चॉइस देना चाहते हैं, पहले नंबर पर आप किसको रखना चाहते हैं, सेकंड पर आपको किसको रखना है, थर्ड पर आपको किसको रखना है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। फोर्थ चॉइस आप किसको देना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर लीजिए और फिफ्थ चॉइस आपको किसको देनी है वो भी आप सिलेक्ट कर लीजिए। फिर आता है मैरिटल स्टेटस, तो अगर आप मैरिड हो तो सिलेक्ट कर लीजिए, मैरिड नहीं तो आपको अनमैरिड सिलेक्ट करना है। कास्ट कैटेगरी आपकी जो भी है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। एस सी एस टी के लिए कोई फीस नहीं है। डी ओ बी आपकी क्या है वो आप यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके सिलेक्ट कर लेंगे। पहले जो भी आपका ईयर है वो आप सिलेक्ट करें, फिर यहाँ से आपका मंथ और उसके बाद में डे, तो आपकी डी ओ बी आ जाएगी। क्या आप एक्स सर्विसमैन है? अगर हाँ तो यस करिएगा, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप डिपेंडेंट है एक्स सर्विसमैन के तो आपको यस करना है इस वाले ऑप्शन में, नहीं तो यहाँ पर आपको नो कर देना है। क्या आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो डबल ए आई के, अगर हाँ तो यस, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। इसके अलावा आपसे पूछे कि क्या आपने कंप्लीट की है वन ईयर की अप्रेंटिस ट्रेनिंग इन एआई यानी कि एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंतर्गत, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। Then आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आता है आपके सामने फादर नेम, तो जो आपका फादर नेम है वो भी आपको टेंथ की मार्कशीट के अनुसार भरना है। नीचे आपको यहाँ पर आपकी माताजी का नाम देना है। Then यहाँ पर आपकी जानकारी वेरीफाई करने के बाद आपको आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो फिल करना है। तो जो भी प्रेजेंट एड्रेस है वो आप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा लिख करके इन तीनों लाइन के दोनों लाइन के अंदर लिख दीजिएगा। कंट्री यहाँ पर आपकी दी गई है, स्टेट आपको यहाँ पर अपनी सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट आपकी कौन सी है और डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। पिन कोड आपका कौन सा है वो भी आप यहाँ पर डाल दीजिए। नीचे है परमानेंट एड्रेस, तो अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो जो एड्रेस आपने ऊपर भरा है वही एड्रेस आप यहाँ पर भर दीजिए। अगर अलग अलग है तो अलग से भी आप यहाँ पर अपना एड्रेस भर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने क्वालिफिकेशन की जानकारी आ चुकी है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको टेंथ की जानकारी देनी है। अगर आपके नंबर सीजीपीए के अंदर है तो आपको उनको परसेंटेज के अंदर कन्वर्ट करके यहाँ पर देना होगा इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग जो कि यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है। तो चलिए यहाँ पर आपको नेम ऑफ the board के अंदर आपके बोर्ड का नाम देना है कि किस बोर्ड से आपने आपकी दसवीं की है, किस साल के अंदर आपने पास कर ली थी, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और आपका इंस्टीट्यूट नेम यानी कि कॉलेज नेम या फिर स्कूल नेम क्या था वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसको एंटर करने के बाद आप यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में ऑल सब्जेक्ट लिख देंगे। फिर आता है यहाँ पर आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स, तो आपको आपकी टोटल परसेंटेज लिख देनी है। अगर आपने बारहवीं की है तो आप यहाँ पर बारहवीं की कॉलम में आपके जो बोर्ड का नाम है वो देंगे। इंस्टीट्यूट नेम में सेम वे में आप यहाँ पर बताएंगे कि कौन से कॉलेज से आपने की है। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में आपको बताना है कि आपने पीसीएम से की है, पीसीबी से की है, आर्ट से की है या फिर कॉमर्स से की है। पासिंग ईयर आपका क्या हुआ यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर आप अपनी परसेंटेज एंटर कर देंगे। नीचे आते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन में, तो यहाँ पर है please select status of qualifying degree. तो यहाँ पर आपने ये जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है ये आप कर रहे हो या फिर कर चुके हो, उसके अकॉर्डिंग आपको उसको सिलेक्ट करना है। डिग्री नेम क्या है, आप इसमें दो माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, थ्री ईयर रेगुलर डिप्लोमा या फिर बारहवीं के। तो अगर आप बारहवीं के माध्यम से अप्लाई करें तो आप यहाँ पर ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लीजिए। स्पेशलाइजेशन में आपको बताना है कि मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल या फिर फायर, तो कोई भी आपका जो स्पेशलाइजेशन है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर यूनिवर्सिटी नेम आपको देना है। बेसिकली आपको यहाँ पर आपके बोर्ड का नाम देना है कि कौन से बोर्ड से आपने की है। ईयर ऑफ पासिंग बताना कि किस साल के अंदर आपने आपकी बारहवीं पास की है। यहाँ पर आप अपनी परसेंटेज फिल कर दीजिएगा। अगर आपने ऊपर भर दी है आपकी ट्वेल्थ की जानकारी तो आप इनको हटा दीजिए और यहाँ पर आपकी ट्वेल्थ की जानकारी दे दीजिए, क्योंकि आप ट्वेल्थ के माध्यम से अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल में आता है प्लीज सेलेक्ट एज एप्लीकेबल, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर बताना है कि I possess valid vehicle driving licence, जो भी आपके पास इनमें से है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए और फिर यहाँ पर आपको आपका लाइसेंस नंबर भी देना है। Then यहाँ पर आपसे कुछ सवाल पूछे जैसे कि do you have computer science as subject at at twelfth level, यानी कि कंप्यूटर साइंस आपके पास ट्वेल्थ में था सब्जेक्ट, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है।
क्या क्या आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। इसके बाद आपसे पूछा कि relevant experience in an aviation regular industrial fire fire services, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। Have you completed basic fire fighting training course, अगर आपने किया है तो आप यस करेंगे, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। Have you completed sub fire officer course, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। देन आप यहाँ पर नीचे आएंगे और सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पर आपके सामने डिक्लेरेशन का सेक्शन आ चुका है। आपको यहाँ पर पहले आपका फोटो अपलोड करना है जो कि तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। आपको क्लिक here to upload पर क्लिक करना है, ब्राउज के ऊपर क्लिक करना है और जहां पर भी आपका फोटो फाइल है वो आपको सिलेक्ट करके यहां से ओपन कर लेना है। तो आपकी फाइल इस प्रकार से अपलोड हो जाएगी। फिर आप इसको क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद सेम वे में आप अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसका साइज भी आपका सौ के बी से कम ही रहना चाहिए। तो जहां पर भी आपकी फाइल है फोटो की वो आपको सिलेक्ट करनी है, यहाँ से ओपन करनी है तो आपकी फाइल अपलोड हो जाएगी। फिर आपको एक क्लोज कर देनी है। अब आपको यहाँ पर scanned copy of educational qualification, यानी कि जो आपकी ट्वेल्थ है या फिर जो आपका डिप्लोमा है उसको आपको स्कैन करके यहाँ पर अपलोड करना है। फिर self attested copy of your discharge experience certificate, अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है और आपने उसकी जानकारी दी है तो आप उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। अगर आप फ्रेशर है तो आप इसको खाली छोड़ दीजिएगा। अगर आप S C S T O B C candidate है तो आपको यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। देन आप यहाँ पर एक कैप्चा कोड फिल करेंगे, I agree के ऊपर क्लिक करके प्रीव्यू पर क्लिक करना है और आपने जितनी भी जानकारी भरी है इन सभी को वेरीफाई कर लेना है। अगर आपको लगता है कि कहीं पर कोई जानकारी गलत हो गई है तो आप उसको सही भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको ओके करना है एंड देन सबमिट पर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि जो आपका फॉर्म है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आप यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अगर आपके पास अभी प्रिंटर मौजूद नहीं है तो आप यहाँ पर इसको डेजिग्नेशन में पीडीएफ के रूप में सेव कर लीजिए और बाद में प्रिंट करा लीजिएगा। तो इस प्रकार से आप लोग AAI junior assistant online form 2022 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।